Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि NTPC में जो recruitment निकला, निकला है वो आज हम देखेंगे कि कैसे उसमें अप्लाई करना है और कितने recruitment निकले हैं और क्या उनका सैलरी है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो मेरे नए व्यूअर्स हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे कि आपको आने वाले जो भी वीडियोस रहेंगे वो जल्दी मिल जाएंगे। तो चलिए चलते हैं। तो सिंपली मैंने गूगल यहाँ पे ओपन किया है, यहाँ पे मैं टाइप करूंगा NTPC और जो फर्स्ट आएगा NTPC limited उस पर मैं क्लिक करूंगा। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे फर्स्ट साइड आएगा, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे NTPC limited. ओके, ऐसा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, पूरा का पूरा डैशबोर्ड। यहाँ पे लिखा है करियर का ऑप्शन, यहाँ पे तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे सिंपली करियर पे। जैसे हम लोग करियर पे क्लिक करेंगे ऐसा डैशबोर्ड निकल के आएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है NTPC looking for generating young graduate engineers and professional with brilliant academic record to join. Okay, ये ऐसा पेज है उनका। तो सिंपली यहाँ पे जाना है हमको, यहाँ पे रीड मोर पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे, ओके, तो यहाँ पे बहुत सारा वैकेंसीज का डिटेल निकला हुआ है, ऑलरेडी दिया हुआ है, जो करियर का ऑप्शन यहाँ पे है। और यहाँ पे हम लोग को सीधा यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू, जो न्यू टैब है वहां पे हम लोग को क्लिक करना है। तो फर्स्ट मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे click here view and advertisement apply. Okay, यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे। ये NTPC का ऑफिशियल वेबसाइट है, तो प्लीज बी अवेयर कि कोई भी आप फेक वेबसाइट पे आप ही पैसा भर के मत जाओ। यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है डिटेल्स, तो यहाँ पे ही प्लीज NTPC के ओरिजिनल साइट पे जाओ, जेन्युइन साइट पे ही आप अप्लाई कर दीजिए। ओके, तो सिंपली यहाँ पे अंडर प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या है। अंडर प्रोसेस जो है वो ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई, मतलब ऑफर अपॉइंटमेंट जो स्टार्ट होगा हो जाएगा। बट अभी हम लोग देख लेते हैं कि करंट ओपनिंग क्या है जो मैंने बताई है। यहाँ पे करंट ओपनिंग में क्लिक करेंगे, जैसे ये टैब ऊपर जा रहा है तो हम लोग सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे। ओके, क्लिक here apply किया मैंने, तो ये जाके NTPC looking for 250 experience engineers in electrical, mechanical, electronics, instrumentation discipline disciplines for the shift operation for thermal power plant and the 25 experience assistant chemist for our station project. Okay, तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है NTPC the India largest power, power का साइड है ये। एक्चुअली सबसे ज्यादा जो भी पावर सप्लायर है यही है NTPC. यहाँ पे क्लियरली लिखा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज। तो यहाँ पे सिंपली यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक here to apply. जैसे हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो देखिए टैब ओपन हो जाएगा फंक्शनल एरिया। तो सेलेक्ट फंक्शनल एरिया, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे। सपोज मैं यहाँ पे कोई भी एक इंजीनियर्स का लाइक इंजीनियर यहाँ पे इलेक्ट्रिकल लिखा है, मैकेनिकल लिखा है, इलेक्ट्रॉनिक्स लिखा है, तो मैं सिंपली यहाँ पे इलेक्ट्रिकल पे क्लिक करता हूँ जो मुझे चाहिए सपोज, और सबमिट पे क्लिक करूंगा। जैसे सबमिट पे क्लिक करूंगा उसका डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है सब कुछ डिटेल। मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क चाहिए। ओके, एज लिमिट थर्टी दिया है उन्होंने। Date of last receipt of application thirty first July है, तो आज तारीख देखिए ट्वेंटी सेकेंड है, अभी भी अपने पास सात से आठ दिन पूरे हैं। तो मिनिमम ईयर्स एक्सपीरियंस लिखिए minimum three years post qualification executive experience यहाँ पे चाहिए। तो ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, थ्री इयर्स एक्सपीरियंस चाहिए, बट पे स्केल देखिए कितना अच्छा है, fifty thousand to one lakh sixty thousand. E two grade, यहाँ पे ग्रेड भी दिया हुआ है, engineers electrical E two, job ID लिखा है फाइव नाइन वन। यहाँ पे सिंपली हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे अप्लाई पे। जैसे अप्लाई पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आ जाएगा डिटेल फॉर्म जो हम लोग नॉर्मली भरते हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने के से पहले, अप्लाई करने से पहले। तो वही फॉर्म यहाँ पे सिंपली भरना है आपको। फर्स्ट नेम डालना है, मिडल नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, कैटेगरी जो भी आपका रहेगा यहाँ पे सेलेक्ट करना, जनरल एस सी है, एस टी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, जो भी आपका रहेगा कैटेगरी यहाँ पे डाल देना। कोई डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे वो सेक्शन यहाँ पे यस या यस करना है, या फिर नहीं है तो नो नो करके सीधा नेक्स्ट प्रोसेस देना है। Do you process the the required qualification for the job as per the advertisement, हमें यहाँ पे ऐसे ही रखना है। ओके, द रिक्विजिट क्वालिफिकेशन क्या क्या है अपना, तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे सेलेक्ट करना है सिंपली। तो यहाँ पे लिखिए, ऑलरेडी उन्होंने एक ही दिया है क्वालिफिकेशन, ग्रेजुएट इंजीनियरिंग डिग्री, उनको कंपलसरी वही चाहिए। तो एरिया स्पेशलाइजेशन आप सिलेक्ट कर सकते हो या इस टाइप में, जैसे मैं अभी यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ ग्रेजुएट इंजीनियरिंग। तो यहाँ पे देखिए एरिया ऑफ स्पेशल दिया है उन्होंने कि किसमें आपने स्पेशलाइजेशन किया हुआ है, तो यहाँ पे वो सेलेक्ट कर सकते हैं, पावर इंजीनियरिंग, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डिटेल्स डालने के बाद अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो ऑफकोर्स यहाँ पे थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस कंपलसरी है, तो यहाँ पे डालना है उनका डिटेल्स जो भी आपका एक्सपीरियंस रहेगा। ओके, तो सीधा यहाँ पे नेक्स्ट करूंगा। आपने जो डिग्री ली है वो फॉर्म टू कब तक कौन से ईयर में ली है यहाँ पे मेंशन कर देना एक बार। ओके, तो नेक्स्ट करेंगे वर्क एक्सपीरियंस, आपको सब कुछ डालना है जो मैंने बोला था थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए, तो यहाँ पे वो डिटेल में डालना है, लाइक कौन से ऑर्गेनाइजेशन काम किया था अपने, कौन से प्लांट के लिए काम किया था, ये भी आपको भरना है यहाँ पे डिटेल। जैसे आप डालोगे, ओके, गवर्नमेंट सेक्टर है, नॉन गवर्नमेंट सेक्टर है, पे स्केल कितना था मंथली, वो भी आपको डिटेल्स यहाँ पे भरना है। ओके, से नीचे आएंगे और यहाँ पे सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे चेक एलिजिबिलिटी। चेक एलिजिबिलिटी करने के बाद आपका फॉर्म डिटेल्स चेक हुआ जाएगा। उसके होने के बाद आप, आप आपका यहाँ पे अप्लाई एप्लीकेशन गो थ्रू हो जाएगा और आपको सिलेक्शन मतलब आगे प्रोसीड हो जाएगा। तो ये simple process है, ऐसे ही आपको करना है। तो यहाँ पे मैं ये पेज बंद कर देता हूँ, तो आपको बता देता हूँ इसमें और क्या है। लाइक प्रिंट पेज के लिए ये तो ऑफलाइन है, जो ऑलरेडी यहाँ पे वर्किंग है उनके लिए है, मतलब आप यहाँ से अपना पेमेंट सैलरी स्लिप निकाल सकते हो। यहाँ पे आप अबाउट एनसीसी और सर्च जॉब जाने से पहले अबाउट NTPC के बारे में पूरा डिटेल जानकारी ले लेना कि ये कंपनी क्या करती है, कितना डिटेल्स है। मतलब एक जो आप इंटरव्यू लाइक इंटरव्यू में जाते हो तो जैसा तैयारी लगता है वैसा ही उसमें यहाँ पे एक प्रिपरेशन लगेगा। तो यहाँ पे वो अबाउट एनपीटीसी NTPC को क्लिक करके चेक करना है। ओके, यहाँ पे दो ऑप्शन है, एडवर्टाइजमेंट इंग्लिश, एडवर्टाइजमेंट हिंदी। अगर आप हिंदी आपको समझ में ज़्यादा आता है तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि क्या क्या डिटेल्स यहाँ पे अवेलेबल है। ओके, अपने करियर को नहीं या मतलब पढ़ सकते हो अपने हिसाब से। देखिए यहाँ पे जो मैंने बताया था कि जो ऑलरेडी पोजीशन निकला है वही आपको यहाँ पे हिंदी में पढ़ने को मिलेगा डिटेल्स। देखिए electric engineering, mechanical engineering, electronics engineering, instrumental engineering यहाँ पे लिखा है। जो मैंने पेज के लिए बताया था fifty to one lakh one lakh sixty thousand यहाँ पे ग्रेड वाइज दिया हुआ है। तो ये सिंपली एडवर्टाइज में आप पढ़ के आराम आराम से यहाँ पे जाके आप अपना अपना फॉर्म यहाँ पे भर सकते हो। यहाँ पे लिखा है देखिए W dot N T P C career dot net जो मैंने बताया था, मैंने आपको गूगल से लेके गया था, बट डायरेक्टली आप ये साइट से जाके यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ है साइट का नाम, तो जाके आप भर सकते हो। ओके, यहाँ पे लिखा है आवेदन की ऑनलाइन पंजीकरण की शुरुआत पंद्रह सात से हो रही है और लास्ट उसका है थर्टी फर्स्ट जुलाई। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई से पहले आपको यहाँ पे आपका फॉर्म जाना चाहिए। उसके बाद जो as per the their norms वो सिलेक्शन करेंगे और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो ये था आज का वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत यूजफुल लगी रहेगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, चैनल को लाइक कर देना, जो भी चाहिए, बट कुछ तो कर देना यार, एक तो लाइक बनता है, इतना इन्फॉर्मेशन मैंने दिया है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, because अभी यहाँ पे गवर्नमेंट जिसे Sarkari naukri बोल सकते हैं ये वही है। आप अंडर प्रोसेस देख सकते हो कि अभी भी कुछ नए यहाँ पे निकलने वाले हैं जो रिक्रूटमेंट, लाइक यहाँ पे लिखा है इंजीनियर ऑपरेशंस एडवर्टाइजमेंट निकलने वाला है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे लाइक ट्वेंटी सेवन जून को लेटर ऑफ इंस्टेंट लिखा हुआ है, एल ओ आई लिखा हुआ है। तो ये भी एक बार आप गो थ्रू कर लेना, इजीली आपको पता चल जाएगा क्या क्या डिटेल्स यहाँ पे आ रही है। तो ये था आज का टॉपिक, I hope आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक share कर देना जरूर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।